नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चेनल मन की चाहत पर दोस्तों महात्मा विदुर जी ने अपनी नीतियों में एक ऐसे पुरुष के विशय में बताया है जिसका कोई भी स्त्री सम्मान नहीं करती है ऐसे पुरुष को महिलाएं महामूर्खी समझती हैं और अगर ऐसा पुरुष उस्त्री का पती यानी हस्बैंड होता है तो वह स्त्री उसका त्याग कर देती है और उसे छोड़कर चली जाती है काभी सामना ऐसे पुरुषों से कही ना कहीं जरूर हुआ तो होगा ही विदुर जी ने ऐसे पुरुषों के छै लक्षणों के बारे में बताया है अगर किसी भी पुरुष में इन में से एक भी लक्षन दिखाई दे अथवा उसके बहविर में ऐसी हैबिट्स दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि ऐसा पुरुष सबसे बड़ा मूर्ख और यम दर्जे का है ऐसे पुरुष के साथ ना कभी मित्रता करनी चाहिए और ना कभी उसे अपने घर पर बुलाना चाहिए नहीं तो लोग आपको भी उसके जैसा मूर्ख समझते हैं इसके अलावा अन्य नीतियों में भी ऐसे पुरुषों का वर्णन किया गया है लेकिन सबसे महत्वपूर्ण लक्षन विदुर जी ने अपनी नीतियों में बताएं हैं जिसे प्रत्येक मनुष्य को अवश्य जान लेना चाहिए अगर आपके भी अंदर इन में से एक भी लक्षन हो तो उसका जितना जल्दी हो सके त्याग करें आपके अंदर भी ऐसी आते हैं अथवा बैड हैबिट्स है तो जल्दी ही उन्हें छोड़ दें नहीं तो बाद में बहुत पच्चताना पड़ सकता है अगर आप विदुर जी के बारे में नहीं जानते तो आपको बता दें कि विदुर जी कोई साधारन मनुष्य नहीं थे वे साक्षात धर्मराज के ही अवतार थे मांडव्य रिशी के श्राब के कारण धर्मराज को विदुर जी के रूप में एक दासी के गर्भ में जन्म लेना पड़ा था विदुर जी महाभारत के केंद्रिय पात्र में से एक थे वे हस्तिनापुर के एम्पायर के महामंत्री कौर्वों तथा पांडवों के काका थे विदुर जी ने अपनी नीतियों में मनुश्यों के लिए बहुत ही महत्वपून उपदेश दिये हैं ये उपदेश आपको जीवन में सफलता पाने के लिए बहुत काम आ सकते हैं लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे पुरुषों के बारे में बताने जा रहे हैं जो सबसे बड़े मूर्ख होते हैं विदुर जी के अनुसार ऐसे पुरुष अपनी मूर्खता के कारण समाज में बार-बार अपमानित होते रहते हैं इनका कोई सम्मान नहीं करता और ना ही कोई इनकी बातों को महत्व देता है ऐसे लोगों का जीवन किसी पशू की भांती होती है ऐसे पुरुषों का सम्मान तो उनकी पत्मी भी नहीं करती है तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं महात्मा विदुर ही ने ऐसे महामूर्ख व्यक्ति के कौन से लक्षनों के बारे में बताया है स्वार्था या परित्याग ये परार्थमन उत्तिष्ट अती मिथ्या चार थी मित्रा थे यश्मूड हनसा उच्छते इस लोक में उस पुरुष के लक्षणों का वर्णन किया गया है तो चलिए जान लेते हैं उस व्यक्ति के लक्षणों के बारे में सबसे पहला है स्त्री से आग्या लेने वाला विदुर जी के अनुसार जो पुरुष स्वयं कुछ नहीं करता बलकी अपनी पत्नी की कमाई पर राहत है उससे आग्या लेकर कार्य करता है ऐसा व्यक्ति मूर्ख होता है जो पुरुष पुरुशार्थ नहीं करता बलकी घर में ही रहकर स्त्री की आज्या का पालन करता है उसी के कहने से चलता है और दास की तरह उसकी सेवा करता है ऐसे पुरुष नपुनसक और हिज्रे होते हैं इनका कूरी आत्म सम्मान नहीं होता है, जो अपना पेट भरने के लिए पत्मी से काम करवाता है. ऐसे पुरुष को संसार में कोई सम्मान नहीं मिलता है. ऐसा मूर्ख पुरुष तो दूसरों की स्त्रियों से भी आग्या लेकर उनके कार्य करता है. इसलिए ऐसे पुरुषों को जीवन भर अपमान का ही सामना करना पड़ता है दूसरा है थोथी बातों पर खुश होने वाला महात्मा विदुर कहते हैं जो भी पुरुष स्त्रियों द्वारा की गई थोथी बातों पर खुश होता है अत्वा स्त्रियों के हावभाव से तुरंत प्रभावित होता है वह अत्यंत मूर्ख होता है ऐसा पुरुष स्त्रियों के हावभाव से प्रभावित होकर तुरंथ ही अपना पराक्रम देखने आगे आता है और अपमानित हो जाता है स्त्रियों द्वारा भड़काए जाने पर अनिष्ट कार्य करता है ऐसे पुरुष को कोई भी स्त्रि आसानी से मूर्ख बनाकर अपना काम निकलवा सकती है जो पुरुष स्त्रियों के रूप को देखकर तुरंथ ही मोहित हो जाता है और अपना महत्वपून काम छोड़कर स्त्रियों के पीछे चलने लगता है उसे हर कोई मूर्ख ही समझने लगता है जो पुरुष स्त्रियों के आस्ट्रिस्ट आस्ट्रिस्ट आस्ट्रिस्क रूप और सौंदर्य को देखकर भी विचलित नहीं होता वहीं वीर कहलाता है और संसार में कीर्टी प्राप्त करता है तीसरा व्यक्ति है निर्धन होकर बड़ी बड़ी योजनाय बनाने वाला विदुर जी कहते हैं जिसे व्यक्ति के पास पैसाना होने के बावजूद भी स्त्रियों के सामने बैठ कर बड़ी बड़ी फैंकता है बड़ी बड़ी योजनाय बनाता है और गरीब होने पर भी धनवान होने का ढोंग करता है ऐसा पुरुष जल्दी ही नश्ट हो जाता है वह स्त्रियां भी मूर्ख ही होती है जो ऐसे पुरुष की बातों पर विश्वास करती है लेकिन बुद्धिमान स्त्री ऐसे पुरुष के जाल में नहीं फंस्ती और उसे मूर्ख समझ कर उसका परित्याग कर देती है जिससे स्त्री का पती ऐसी ही हवा में बड़ी-बड़ी बाते करता है वह स्त्री भी एक दिन उसे छोड़ कर दूसरे के पास चली जाती है व्यक्ति को अपने मुख से नहीं बलकि अपने कार्य से महान बनाना चाहिए जो जूठी बाते कहकर दूसरों से तारीख पाने की कोशिश करता है वह निश्चित ही अपमानित होता है चौथा है बैठे बिठाये धन पाने की कामना करने वाला विदुर जी कहते हैं जो पुरुष पुरुशार्थ न करके बैठे बिठाये ही धन पाने की कामना करता है और बड़े बड़े सपने देखता है उसे सारा संसार मूर्ख समझता है ऐसे लोग अपने जीवन को भाग्य के भरोसे पर छोड़ देते हैं और किसी चमतकार की राह देखते बैठते हैं शास्त्र कहते हैं कि मनुष्य को धन पाने के लिए पुरुशार्थ करना पड़ता है अर्थात कर्म करने पड़ते हैं सोय हुए शेर के मुख मेहिरन अपने आप आकर नहीं घुस जाता बलकि उसे भी मेहंत करनी पड़ती है सामने पड़े हुए खजाने को उठाने के लिए भी पुरुशार्थ करना पड़ता है इसी लिए केवल भाग्य के भरोसे पर जीवन नहीं चलता उसके लिए कर्म भी करना पड़ता है पांच वाहे अकारण ही क्रोध करने वाला विदुर जी कहते हैं मूथ पुरुश में यह लक्षन होता है कि वह अकारण ही क्रोध करता है चोटी-चोटी मूर्ख तापूर्ण बातों पर क्रोध करने लगता है किसी के भी भढ़काने से भढ़कता है प्रतिशोध लेने की जूठी कसमे खाता है और अपनी जान को अकारण ही जोखिम में डालता है अपनों पर संशय करता है और शत्रूओं को मित्र मानता है और चटी बात है स्त्रियों के काम में दखल देने वाला एक मूर्ख व्यक्ती में यह लक्षन होता है कि वह पुरुषों वाले काम करना छोड़कर स्त्रियों के काम करने लगता है ऐसे पुरुष को स्त्रियों के साथ काम करने में आनंद आता है जिससे स्थान पर स्त्रिया दिखाई दे यह उस स्थान पर पहुँच जाता है ऐसे पुरुष जहां पर औरते काम कर रही हो ऐसे स्थान पर जाकर दखल देता है जिससे स्थान पर औरते ना हो ऐसे स्थान पर इन पुरुषों का मन नहीं लगता इन्हें पुरुषों से अधिक स्त्रियों के साथ क्रीडा करने में खुशी मिलती है इसी लिए ऐसे पुरुष को स्त्री या मूर्ख ही समझती है तो दोस्तों इस प्रकार से महात्मा विदुर जी ने एक मूर्ख और स्त्री लंपट पुरुष के छै लक्षन बताए हैं क्या आपके अंदर ऐसे लक्षन है तो जितना जल्दी हो सके उनका त्याग करें अगर यह ज्यान आपको अच्छा लगा तो विडियो को लायक जरूर करें दोस्तों के साथ शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी का धन्यवाद